आज अब बात कर लेते हैं स्कीम ऑफ द डे की। आज हम पढ़ेंगे poshan abhiyaan. फटाफट चलते हैं, poshan abhiyaan क्या है ये, इसके बारे में देख लेते हैं। poshan abhiyaan की जब मैं बात करती हूँ, poshan abhiyaan जिसको हम नेशनल न्यूट्रिशन मिशन भी कहते हैं, सरकार ने जो है ये लॉन्च किया था। जैसे कि इसका नाम ही है कि पोषण यानी न्यूट्रिशन जो है वो आपके खाने में आना चाहिए और आप जो है जो है यहाँ पर न्यूट्रिशियस खाना खाएं। ये यहाँ पर न्यूट्रिशनल स्टेटस जो कंट्री का है उसको हमने बढ़ाना है, ठीक है। यहाँ पर मेजरली मेजरली किन पर फोकस किया गया है? प्रेग्नेंट वुमेन पर, लैक्टेटिंग मदर्स पर जो माएँ दूध पिलाती हैं, ठीक है, प्रेग्नेंट वुमेन और बच्चे जो छह साल से छह साल के अंडर अंडर है, यानी छह साल से छोटे हैं, इन तीन सेक्शंस पर ज्यादा फोकस किया गया है इस पर्टिकुलर मिशन में। आगे बात करते हैं, इस मिशन के तहत जो है हम कुछ चीजें करेंगे, जैसे अवेयरनेस क्रिएट करेंगे, ठीक है, एक्सेस सबके पास होना चाहिए, यानी कोई भी अगर प्रेग्नेंट वुमेन है उसको न्यूट्रिशियस खाना चाहिए तो हम जो है एक्सेसिबल बनाएंगे उसके लिए, ठीक है, उसको ऑप्शंस देंगे कि जी इतना आसान है अब ये न्यूट्रिशियस खाना आप चाहे आंगनवाड़ी से ले सकते हो, या मतलब उसको ऑप्शंस प्रोवाइड कर देंगे ताकि वो खाना एक्सेस कर पाए, ठीक है। न्यूट्रिशनल सर्विसेज हम अपनी बढ़ाएंगे, ठीक है। तो डेफिनेटली ये जो है बहुत ही इंपॉर्टेंट हमारे ओवरऑल फ्यूचर के लिए है, ठीक है। आप जैसे यहाँ पर देख सकते हो न्यूट्रिशन हमें लेकर आना है। poshan abhiyaan 2023 वाला जो है आप सभी को पता है ये 18 में जो है इसको लॉन्च किया गया था, ठीक है। न्यूट्रिशन स्टेटस के लिए मैंने आपको ये तो जो है बता ही दिया है। इसका मिशन ये था कि हमारे यहाँ पर आपको पता है स्टंटिंग, स्टंटिंग, वेस्टिंग, स्टंटिंग क्या होता है जब बच्चों की हाइट नहीं बढ़ती, वेस्टिंग क्या होता है जब बहुत पतले रह जाते हैं, है ना, आपने देखा होगा ना एकदम पतले बच्चे होते हैं, तो वो ना हो, अंडर न्यूट्रिशन ना हो, अनीमिया जो खून की कमी हो जाती है, लो बर्थ वेट जो बच्चे जो है बहुत ही आ, कम वेट के पैदा होते हैं, फिर वो आगे जाके उनको बहुत सारी बीमारियां होती हैं, है ना, तो ये सारी प्रॉब्लम्स ना हो उस चीज को। सो बेसिकली मालन्यूट्रिशन को केटर करने के लिए या कंट्रोल करने के लिए या खत्म करने के लिए हमने ये लॉन्च किया था, ठीक है। Very good uncle, very good. चलिए आगे हम बात करते हैं इसी से रिलेटेड। ये आप सभी को पता है ये शुरू हुआ था और ये अलग अलग बहुत सारे राज्यों में इसको इम्प्लीमेंट किया गया, ठीक है। अभी जो है यहाँ पर सो यहाँ पर अगर मैं बात करूँ, it was implemented in Haryana. इसके अलग अलग जो है फेजेस में हम इसको इम्प्लीमेंट कर रहे हैं। नूह पानीपत डिस्ट्रिक्ट को जो है चूज किया गया है फेज वन के लिए। फेज टू के लिए कैथल, करनाल, कुरुक्षेत्र, ठीक है, गुरुग्राम, पलवल, ये सारे हरियाणा के डिस्ट्रिक्ट्स हैं, इसको जो है चूज किया गया है और फिर बाकी के बचे हुए को हम फेज थ्री में जो है चूज करेंगे, ठीक है। चलिए अब इसी से यहाँ पर जो है poshan abhiyaan 2018 में जो है ये शुरू हुआ था, हम सबको पता है। इसका टारगेट मैंने बता दिया ये, ये और ये था, बट कितना परसेंट था ये आपसे क्वेश्चन में पूछा जाता है। ये था इसका जो टारगेट था वो ये था कि हमने जो है यहाँ पर स्टंटिंग को दो परसेंट रिड्यूस करना है, अंडर न्यूट्रिशन को दो परसेंट रिड्यूस करना है, अनीमिया को तीन परसेंट करना है, ठीक है, और यहाँ पर जो है लो बर्थ वेट को भी दो परसेंट करना है, यानी हर चीज को दो परसेंट करना है, बट सिर्फ अनीमिया एक ऐसा है जिसको हम थ्री परसेंट जिसमें रिडक्शन चाहते हैं, राइट। सो, uh, सारे ही सेम है, बस एक अनीमिया ही अलग से है, तो सिर्फ एक अनीमिया याद रख लेना। जब भी ऐसा होता है कि आपको बहुत सारे पॉइंट्स याद करने होते हैं और सारे पॉइंट सिमिलर से ही हैं, बस एक उसमें से अलग सा है कुछ, तो आप वो सारे मत याद करो, जो अलग है सिर्फ वो याद कर लो, है ना। ये एक याद करने का जो आप बोलते हो ना मैम करंट अफेयर याद नहीं होते, याद करने का एक बहुत अच्छा तरीका है, ठीक है। सो अनीमिया को तीन परसेंट हम रिड्यूस करना चाहते हैं पूरे देश में, जो अभी है उससे तीन परसेंट कम लाना चाहते हैं, तो ये, ये जो है यहाँ पर and reduce by three percent, right right. चलो उसके बाद ये ऑल्सो स्टंटिंग वगैरह ये हमने देख लिया, राइट। सो, कितना हम 38.4 परसेंट जो है वो uh, हम कम करना चाहते हैं टू 25 परसेंट, ठीक है। अभी जो इतना है उसका नंबर हम 25 परसेंट लाना चाहते हैं, ये हमने 2022 का जो है वो टारगेट किया था and we have achieved it, ठीक है। चलो नेक्स्ट हम बात करते हैं, इसमें जो है हम इंस्टीट्यूट हम जो है poshan abhiyaan जो है इंश्योर करता है सर्विस डिलीवरी भी, ठीक है। सर्विस डिलीवरी हो गया, टेक्नोलॉजी को यूज करके, बिहेवियरल चेंजेस, बिहेवियरल चेंजेस बहुत इंपॉर्टेंट है, यानी अभी हम लोगों को पहले मानना पड़ेगा, पहले सीखना पड़ेगा कि हाँ जो प्रेग्नेंट वुमेन है, लैक्टेटिंग वुमेन मदर्स हैं, उनको न्यूट्रिशन की ज़रूरत है, तो बिहेवियर में चेंज आना चाहिए सबसे पहले, ठीक है। इसके अंदर जो है हम स्वस्थ भारत प्रेरक जो है उसको डिप्लॉय करेंगे, यानी कुछ ऐसे लोगों को जो है हम डिप्लॉय करेंगे हर एक डिस्ट्रिक्ट में ताकि वो लोगों की हेल्प कर सके, ठीक है, ठीक है जी। और ट्रैक वगैरह भी जो है हम लोगों को करेंगे कि कितनी हमने जो है उनको सुविधाएं दी हैं, ठीक है। यस रिशिता, यस यस, आप चिंता मत करो, मैं पूरा करंट, मैं पूरा गवर्नमेंट स्कीम्स का एक मैराथन लेकर आ रही हूं जहां पर पिछले छह महीने की सारी गवर्नमेंट स्कीम्स मैं करवाने वाली हूं करंट अपडेट के साथ, ठीक है। सो डोंट वरी, ये मैराथन मैं अनाउंस भी कर चुकी हूं कि मैराथन लेकर आ रही हूं, ठीक है, फिर से अनाउंस कर दूंगी, ठीक है। Poshan abhiyaan के ऑब्जेक्टिव्स एक्चुअली हम देख चुके हैं, ये वही है, ठीक है। चलो अब इसके कंपोनेंट्स आते हैं। सबसे पहला है कन्वर्जेंस। कन्वर्जेंस का मतलब है कि अलग अलग लोगों को हम यहाँ पर लाने वाले हैं, ठीक है। सो यहाँ पर द अभियान जो है यहाँ पर ये इंश्योर करेगा कि बहुत सारी स्कीम्स हैं हमारी ministry of women women and child development की, उनको हम लेकर आए न्यूट्रिशन से रिलेटेड जो है, ठीक है, सबको कन्वर्ज करें और तब टारगेट अचीव करने की कोशिश करें, ठीक है। सो ये एक जो है कन्वर्जेंस का मतलब है। इसमें अलग अलग जो है आ, आ, मतलब हम चाहे उसमें अलग अलग लोगों के साथ मीटिंग करना पड़े, अलग अलग जो भी चीज़ें करनी पड़े, सबके साथ जो है हम मिलकर कन्वर्ज करके करेंगे। नेक्स्ट है ICDCS, ठीक है। सो यहाँ पर भी अगेन ये इतना डेप्थ में आपको करने की जरूरत नहीं है कि यहाँ पर मतलब ये वही है इंटीग्रेटेड चाइल्ड डेवलपमेंट स्कीम है ये, राइट, और कुछ नहीं, integrated child development scheme. So यहाँ पर सॉफ्टवेयर बेस्ड ट्रैकिंग जो न्यूट्रिशनल स्टेटस का है कि जी हमने जो पहुंचाया है न्यूट्रिशन वो पहुंचा है नहीं पहुंचा है, कहाँ पर और कमियां हैं, ये सारी चीज़ें जो हम ट्रैक वगैरह करेंगे, बिहेवियरल चेंजेस लेकर आएंगे, अवेयरनेस करेंगे, इंसेंटिव्स देंगे। Of course this is very important, ठीक है, क्योंकि बहुत सारे लोग बिना इंसेंटिव के काम ही नहीं करते हैं, राइट। उसके बाद ग्रीवेंस रिड्रेसल भी होगा, यानी एक कंप्लेन का साइड भी होगा, जैसे आपके लिए भी होता है ना, सपोर्ट है, अड्डा का सपोर्ट, कोई अगर प्रॉब्लम होती है तो आपका दैट इज ग्रीवेंस रिड्रेसल, आप वहां पर जाके कॉल करते हो, बातें करते हो, ठीक है। चलिए, सो इवेंट्स यहाँ पर बहुत सारे होते हैं, कम्युनिटी बेस्ड इवेंट्स। ये देखो, ये ना एक तरीके के सोल्यूशंस हैं जो आप अपने पेपर टू में यूज कर सकते हो, ठीक है, कि हमें कम्युनिटी बेस्ड अप्रोच लेकर चलनी चाहिए, ठीक है, कि आंगनवाड़ी हो गया, सब लोगों को मिलकर जो है इस तरीके के इवेंट्स ऑर्गेनाइज करने चाहिए, है ना। सो यहाँ पर सबको जो है मिलकर वो करना चाहिए, राइट। आप यहाँ पर कुछ एग्जाम्पल्स भी देख सकते हैं। कम्युनिटी बेस्ड इवेंट जो है वो सेलिब्रेट किए जाते हैं आठवें और ट्वेंटी सेकेंड और एवरी मंथ आंगनवाड़ी में। सो, इस तरीके से प्रोग्राम भी हम रख सकते हैं कि इस इस तारीख को जो है हम ये चीज़ सेलिब्रेट करेंगे, है ना। सो ये भी करी जा सकती है। उसके साथ साथ यहाँ पर द थीम्स इंक्लूड अन्नप्राशन दिवस, सुपोषण दिवस वगैरह वगैरह, ठीक है। स्कूल में, कॉलेजेस में, आंगनवाड़ी में, प्री स्कूल में, छोटे बच्चे जहाँ पढ़ते हैं वहाँ पर जो है हम ये कर सकते हैं, ठीक है। चलिए, अब again village health sanitation nutrition day. So basically यहाँ पर यही बोला जा रहा है कि हम अलग अलग तरीकों से इस चीज़ को अचीव कर सकते हैं, अलग अलग मंथ डिसाइड कर सकते हैं, अब हम ये करेंगे, अब हम ये करेंगे। आगे बढ़ने से पहले मैं आपको बताना चाहती हूँ बिगर पिक्चर प्लस के बारे में, and this is really really important. दो मिनट मुझे आपके चाहिए। सो, आप अगर किसी भी एग्जाम के लिए 2024 तक के लिए प्रिपेयर कर रहे हो, आपकी करंट अफेयर की दुविधा और प्रॉब्लम सॉल्व हो गई है अब, क्योंकि मैं लेकर आ गई हूँ द बिगर पिक्चर प्लस। ये क्या है? आप अगर पेड बैच में एनरोल करते हो, वो पेड बैचेस एक एक महीने में खत्म हो जाते हैं और आपके करंट अफेयर छूट जाते हैं, ये आपने देखा होगा। इसी प्रॉब्लम को सॉल्व करने के लिए मैंने सोचा कि क्यों ना मैं एक ऐसा बैच लेकर आऊं जिसमें एक साल का करंट अफेयर मिले बच्चों को। उससे क्या फायदा होगा? पहली बात, अगर आप किसी भी रेगुलेटरी के लिए, बैंक के लिए, किसी भी एग्जाम के लिए प्रिपेयर कर रहे हो, आपको मान लो किसी भी आपको मान लो चाहिए अक्टूबर, नवंबर, दिसंबर, जनवरी, फरवरी, मार्च, छह महीने का करंट अफेयर चाहिए, आपको यहाँ से मिल जाएगा, ठीक है। और आपका बेसिक से पढ़ाया जाएगा, ठीक है, यानी आपको छह महीने से नहीं हो रहा है, आपको ये चाहिए नहीं मैम मैं तो आठ महीने का पढ़ने वाला हूँ क्योंकि मुझे बेसिक अपना क्लियर करना है, वो भी मिल जाएगा। मतलब आप अपने महीने यहाँ से चूज कर सकते हो अपने एग्जाम के हिसाब से, है ना। अब मैं आपको पूरा एक साल दे दूंगी, आपको जो जो महीने चाहिए आप चूज करो और बेसिक से पढ़ाऊंगी। आपको पूरा एक साल चाहिए कि मैम एक बार एक साल पढ़ ले ताकि बेसिक क्लियर हो जाए, तो और बढ़िया, आप वैसे कर सकते हो। अगस्त 2023 से लेकर जुलाई 2024 सारे कोर्सेज इसमें जो है आपको आ, मैं आपको दिलाने वाली हूँ, ठीक है। अच्छा, इसमें अब क्या क्या होगा, सारी मंथ वाइज गवर्नमेंट स्कीम्स में कराऊंगी, एक साल का करंट अफेयर कराऊंगी, आरबीआई सर्कुलर्स कराऊंगी, एक साल का स्टैटिक जीए भी करवाऊंगी, ठीक है। सो आपको टेंशन लेने की जरूरत नहीं है स्टैटिक जीए की भी। अब जीए और करंट अफेयर दोनों यहाँ पर होगा और स्पेशल इंटरैक्टिव वेबिनार्स मैं यहाँ पर कंडक्ट करूंगी ताकि आपके कोई भी डाउट है या फिर मान लो अगर आपका कोई इंटरव्यू आ गया है, ठीक है, इन वेबिनार्स में हम टॉपिक्स डिस्कस कर सकते हैं, है ना। जैसे मैं कोई भी एमएसएमई पे टॉपिक ले आऊँ या कोई भी, है ना, उस पर हम डिस्कशन कर सकते हैं, जैसे इंटरव्यू पैनल के पैनल के साथ आप करते हो, राइट। सो और बीच बीच में अगर आप चाहते हो कि मैम कुछ डिस्क्रिप्टिव पे सेशन ले आओ, ठीक है, तो मैं वो भी हम यहाँ पर डिस्कस कर सकते हैं। तो ये वेबिनार एक तरीके का पर्सनल गाइडेंस होगा ताकि जो भी आपका एग्जाम का फेज चल रहा है हम सबसे बात करेंगे और अपना जो है डिस्कशन कर लेंगे। इसमें अगर आप चाहोगे तो हम, हम अपना एक अलग से पेड टेलीग्राम भी बना लेंगे ताकि अपना पेड टेलीग्राम के थ्रू भी जो है कनेक्ट कर सके, राइट। आरबीआई के लिए, आरबीआई के लिए मैं आपको बोलूंगी आठ महीने के करंट अफेयर आप जरूर पढ़ो, ठीक है, अपना बेसिक क्लियर करो, आठ महीने के लिए जरूर प्रिपेयर करो, ठीक है। पर आपको करना क्या है, इसके लिए क्या करना है एक बार ध्यान से देखिएगा। देखिए, अगर आपके पास बैंक महापैक प्लस है तो बहुत अच्छा है, बट नहीं है तो मैं आप सभी को बोलूंगी, और आज ना डबल वैलिडिटी है, सो ये बहुत अच्छा मौका है कि जिसने इसमें अब तक नहीं एनरोल किया है वो एनरोल कर ले। Adda247 के ऐप पर जाना है, ऐप पर जाओगे ना तो Regulatory Bodies पर क्लिक करना, क्योंकि मैं यहीं पर पढ़ाती हूँ ना। नाबार्ड पर जब क्लिक करोगे, व्यू ऑल पर क्लिक कर लेना फिर नाबार्ड के बाद, ठीक है। आपको यहाँ पर बिगर पिक्चर प्लस दिखेगा। उससे पहले मैं दिखा दूं, डबल वैलिडिटी सिर्फ कुछ ही घंटों के लिए है, तो आप फटाफट इसमें एनरोल कर सकते हैं। एनरोल करने का सेम प्रोसीजर है, किसी भी बैच में आप एनरोल करो। अब सी छह अक्टूबर से ये बैच शुरू है, चार से पांच मेरी डेली इसमें current affairs की क्लासेस होंगी। हम मंडे टू फ्राइडे जो है यहाँ पर, मंडे टू थर्सडे जो है हम पढ़ने वाले हैं, फ्राइडे को हम डेली एक टेस्ट कंडक्ट करेंगे, राइट। इसमें जो है यहाँ पर आपका आरबीआई सर्कुलर ये हम सर, करवा चुके हैं, छह महीने के करंट अफेयर मंथ वाइज मिलेंगे आपको, ठीक है। इसमें लाइव रिकॉर्डेड सेशंस, रेगुलेटरी या बैंक के कोई भी एग्जाम, सो मान लो आपका एग्जाम ना दिसंबर में है, है ना, सो आप इसमें एनरोल कर लो। आपका एग्जाम मार्च में है और आपको छह महीने के करंट अफेयर चाहिए तो आप इसमें एनरोल कर लो, है ना। आपको हर एक महीने के करंट अफेयर मिल जाएंगे इसमें, राइट, ओके। हाँ, डिस्कशन ही रखेंगे, ध्यान से सुनिएगा, डिस्कशन ही रखेंगे हम वेबिनार में। आप जैसे और चाह अगर आप प्रेफर करोगे तो वीडियो कॉल भी कर सकते हैं, मुझे कोई प्रॉब्लम नहीं है, सारे बच्चे वीडियो कॉल पे आ जाओ, है ना, ऐसे कर लेंगे, ठीक है। तो जैसे आप कहोगे वैसे हम इसको कर लेंगे। इस पे सिर्फ आपको बाय now पर क्लिक करना है एंड वाई सिक्स सेवन फोर, तो आप अब आपका करंट अफेयर का टेंशन एकदम खत्म हो जाएगा। एंड मेक श्योर आप यही स्पेशल कोड यूज करें क्योंकि इससे आपको मैक्सिमम डिस्काउंट मिलेगा, ठीक है। वाई सिक्स सेवन फोर जैसे ही आप ये अप्लाई करोगे, ये पूरा दस हजार का कोर्स आपका टू टू डबल नाइन का पड़ेगा। इसमें भी आपका एक परसेंट कम हो जाएगा अगर आपने ऐप से एनरोल किया, ठीक है। सो इसमें आप फटाफट कर लीजिए, डबल वैलिडिटी एनीवेज कुछ ही टाइम बाद है, खत्म हो जाएगी। और अगर आपको इसके अलावा अगर रेगुलेटरी का महापैक चाहिए या बैंक महापैक प्लस चाहिए, प्रोसेस सेम है, बैच पे क्लिक करके वाई सिक्स सेवन फोर आप डालोगे, अप्लाई करोगे and you will get the maximum discount, ठीक है। चलो आ, Yes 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 officer, definitely आपकी इस इस बात से हेल्प होगी, ठीक है। एनीथिंग एल्स, आपको कुछ भी पूछना है, आज ही एक टॉक टॉक शो रखते हैं, ठीक है। चलो एक टॉक शो रखते हैं, अगर आपका कोई भी डाउट है तो फटाफट पूछते हैं। लेट्स लेट्स डिस्कस एनीथिंग, आपको कुछ भी पूछना है लेट्स डिस्कस। दो मिनट रखते हैं। और yes Shweta, sorry if I am pronouncing your name incorrectly, बिल्कुल हम वेबिनार ऐसे रखेंगे जैसे हमारा नॉर्मल हम बात कर रहे हो, ताकि आपके सारे डाउट्स हो जाए। इनफैक्ट जब आपका इंटरव्यू का टाइम चल रहा होगा ना, तब मैं इसमें आपको इंटरव्यू के लिए भी प्रिपेयर करवा दूंगी, ठीक है, ठीक है, ओके। <clears throat> छह तारीख से ये हमारा बैच शुरू होगा, रोज चार से पांच शाम को क्लास होगी इसमें। एनीथिंग एल्स, किसी को कुछ भी पूछना है, do you want to ask anything? NABARD report playlist Uh, मैंने उसमें ना आठ चैप्टर्स करवा दिए हैं, बस एक दो चैप्टर्स रहते हैं, वो जब मैं मैराथन्स लेकर आऊंगी ना, अच्छा मैं तीन मैराथन्स लेकर आ रही हूँ, एक मैराथन एट्थ ऑफ अक्टूबर को होगा, दूसरा दस को होगा, तीसरी तेरह को होगी। तीन क्या है, एक है छह महीने का करंट अफेयर, दूसरी है छह महीने की गवर्नमेंट स्कीम, तीसरी है छह महीने का पीआईबी। इसका स्केड्यूल आज रात को या कल सुबह मैं अपने टेलीग्राम पर आपसे शेयर कर दूंगी, मतलब इवेंट शेयर कर दूंगी, आपको मिल जाएगा, डेट वगैरह सब कुछ मिल जाएगा, ठीक है। आरबीआई पीवाईक्यू कहाँ से देख, आपको ऑनलाइन मिल जाएंगे, आपको नेट पे मिल जाएंगे, ठीक है। आप नॉर्मल ऐसे डालोगे ना आरबीआई पीवाईक्यू आपको मिल जाएंगे, ठीक है, जरूर देखिएगा। करण, अगर फाइनेंस की क्लास हो रही है ना, कोई बात नहीं, फाइनेंस की क्लास तो आपकी कुछ टाइम तक ही रहेगी ना, जैसे एक महीना रहेगी, जो भी रहेगी। हमारा ये वाला बैच तो पूरा साल चलने वाला है, ठीक है। सो आप डिसाइड कर सकते हैं, आप एक क्लास ज्वाइन कर लो और जब फाइनेंस की खत्म हो जाए तब लाइव देख लो, या फिर इसको लाइव देख लो, फाइनेंस के रिकॉर्डेड देख लो, रिकॉर्डेड आपको दोनों मिलेंगी, तो वो आप डिसाइड कर सकते हो, ठीक है करण। हाँ जी Hrithik, I think your doubt is clear. Karan वाला ही डाउट है आपका कि ऐसा नहीं है ना, वो एफएम की तो हमेशा नहीं रहेंगी ना, right. So this is the permanent batch, ये एक परमानेंट बैच है, पूरा एक साल तक चलेगा, ठीक है। Okay Hrithik and Karan, RBI 2.0 लिया है तो अभी कुछ दिन पहले तो मुझे ये विकास, आ, ये मैं आपको थोड़ी देर में बताती हूँ। I need to ask this with the team कि जो 2.0 वाले बच्चे हैं उनको हम क्या प्रोवाइड करने वाले हैं। I know आपने मुझसे ये वहां पर भी पूछा था, टेलीग्राम पर भी। मैं थोड़ी देर में एक बार मुझे पूछना पड़ेगा with my team and then I will let you know, ठीक है। मैं आपको बताऊंगी जरूर पर ये, क्योंकि बहुत सारे बच्चों का डाउट है, ठीक है। हाँ, वो मैं आपको यहाँ पर डेफिनेटली सिखाने वाली हूँ कि रिकॉल कैसे करना है, रिवाइज कैसे करना है। हम कुछ वेबिनार्स ना ऐसे भी रख लेंगे जहां पर रिवीजन स्ट्रैटेजी डिस्कस कर लेंगे, राइट। हाँ हाँ हाँ, I know I know विकास, मैंने देखा था आपका मैसेज, मैं क्लियर कर दूंगी ये, ठीक है।
Yes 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 Rishita, then you need to take it. आपको फिर लेना पड़ेगा क्योंकि ये सिर्फ बैंक महापैक प्लस में है, ठीक है, फिर आपको लेना पड़ेगा। हाँ हाँ, फिर आपको लेना पड़ेगा क्योंकि फिर इसमें अच्छा एक बार देख लीजिए उसमें ना, एक बार एक बार आप सर्च करके देखो, अगर उसमें अगर आपको दिखता है तो ठीक है, वरना आप एनरोल कर लीजिए, ठीक है। एक बार आप जिस भी बैच में आप है ना उसको पूरा स्क्रॉल करके देखो, उसमें दिख जाएगा अगर ये बैच होगा तो, ठीक है। But this is like one time investment, फिर एक साल के लिए आपको पूरा एक्सेस मिलेगा, ठीक है, current affairs के लिए। एंड I know बहुत सारे स्टूडेंट्स का क्या होता है कि मैम बाकी सब्जेक्ट्स प्रिपेयर हो जाते हैं, करंट अफेयर, और करंट अफेयर का वेटेज भी बहुत है। करंट अफेयर ना सिर्फ एक ऐसी चीज है कि वो सिर्फ जीए में नहीं पूछा जा रहा, वो आपके बाकी सब्जेक्ट्स में भी पूछा जा रहा है, आपका ईएसआई में, एफएम में, है ना, आपके फेज टू में, फिर आपके इंटरव्यू में, तो आपकी सारी तैयारी यहाँ से होगी। So this is like one time investment, but बहुत अच्छा है, it will be worth it. हाँ, रेगुलेटरी महापैक में भी है ये, ठीक है। चलो, all right then, I guess. अच्छा एक और चीज, अगर आपका कोई भी सजेशन हो regarding bigger picture, this YouTube bigger picture free वाला, ठीक है, आप मुझे कमेंट सेक्शन में बता सकते हैं। ऑल्सो अगर आपको सेशन अच्छा लगा तो जरूर मुझे कमेंट सेक्शन में बताइएगा। और अक्टूबर में बहुत सारी चीजें प्लान है। छः अक्टूबर को हमारा ये ग्रैंड लॉन्च है, उसके बाद हमारी आठ से मैराथन शुरू हो जाएंगी, छः छः महीने की current affairs की, आठ को, दस को, तेरह को, तो अक्टूबर तो फुल आपका यू नो पैक्ड है पढ़ाई के लिए, ठीक है। चलिए तो पढ़ते रहिए, आज के लिए इतना ही। Thank you so much, have a wonderful time ahead, bye everyone.